नमस्कार, मैं हूँ आरती हिंद। श्रोताओं, हाल ही में मुंबई में उद्योगपति और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के चेयरमैन मुकेश अंबानी के घर के बाहर एक स्कॉर्पियो में विस्फोटक बरामद किया गया था। जिस कार में विस्फोटक मिला था, वो चोरी की थी, लेकिन अब इस मामले में एक चौंकाने वाला मोड़ आ गया है। दरअसल, स्कॉर्पियो कार के मालिक बताए जा रहे मनसुख हिरेन की लाश संदिग्ध हालत में मिली है। ठाणे के DCP ने कहा कि कलावा नदी में कूदने से उनकी मौत हुई है। ये मामला आत्महत्या का है। आपको याद दिला दें कि दक्षिण मुंबई की पेडर रोड स्थित मुकेश अंबानी के बंगले एंटीलिया के बाहर 25 फरवरी को एक कार में भारी मात्रा में विस्फोटक मिले थे। 24 फरवरी की आधी रात एक बजे ये गाड़ी घर के बाहर खड़ी थी। दूसरे दिन गुरुवार को इस पर पुलिस की नज़र गई तो कार बरामद किया गया। ये मामला उस वक्त जितना सीधा दिख रहा था, वैसा कतई नहीं है। इसमें लगातार बड़े खुलासे हो रहे हैं। तो आइए भावना श्रीवास्तव द्वारा संकलित आज की इस खास रिपोर्ट के माध्यम से जान ले अब तक केस में क्या कड़ियाँ मिली हैं। मनसुख हिरेन की मौत को लेकर उनके परिवार ने बड़ी बात कही है। मनसुख की गुमशुदगी की शिकायत दर्ज कराने थाने पहुँचे परिवार को उस जगह ले जाया गया जहाँ बॉडी मिली थी। उन्होंने पहचान करके बताया कि ये शव मनसुख का ही है। कहा जा रहा है कि मनसुख ने कथित तौर पर कलावा नाले में कूदकर आत्महत्या की है, जबकि मनसुख के परिवार ने उन्हें मारकर डुबाए जाने का आरोप लगाया है। उनका आरोप है कि इसके पीछे बड़ी साजिश है। पहले मनसुख को स्कॉर्पियो का मालिक बताया जा रहा था, बाद में महाराष्ट्र के गृहमंत्री अनिल देशमुख ने स्थिति साफ़ की। उन्होंने विधानसभा में बताया कि कार के मालिक का नाम सैम है। उन्होंने इसके इंटीरियर के मेंटेनेंस के लिए मनसुख हिरेन को दिया था। सैम ने इसके लिए पेमेंट नहीं किया तो हिरेन ने कार अपने पास रख ली थी। मनसुख की लाश मिलने से करीब एक घंटे पहले महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने यह मुद्दा विधानसभा में उठाया। फडणवीस ने कहा कि जब एंटीलिया के बाहर गाड़ी मिली थी तो वहाँ जो अधिकारी सबसे पहले पहुँचा वो सचिन वझे थे। मुंबई क्राइम ब्रांच के बाकी अधिकारी सचिन वझे के बाद पहुँचे थे। गाड़ी के मालिक के नंबर की सीडीआर निकाली गई तो पिछले 5 जून और 15 जुलाई को सचिन वझे से बातचीत की बात सामने आई। ये दोनों एक दूसरे के संपर्क में थे। अब गाड़ी मालिक का कहना है कि गाड़ी चोरी हो गई थी और सचिन वझे का पहले वहाँ पहुँचना संयोग भी हो सकता है, लेकिन वझे का पहले पहुँचना सवाल तो खड़े ही करता है। उधर देवेंद्र फडणवीस के सवाल उठाने पर अपनी सफ़ाई में पुलिस अफसर सचिन वझे ने कहा कि वो मनसुख हिरेन को जानते थे, कई बार उससे मिले थे। मनसुख ने ठाणे और मुंबई पुलिस कमिश्नर के पास शिकायत दर्ज कराई थी कि कुछ पुलिस अफसर और जर्नलिस्ट उसे परेशान कर रहे हैं। उसी सिलसिले में दोनों की बातचीत चालू थी, न कि कार चोरी के मामले में। फडणवीस ने मांग की थी कि इस मामले की जाँच नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी एनआईए से कराई जाए। कार मालिक का शव मिलने के बाद से फडणवीस ने कहा कि उन्हें सुरक्षा दी जाती तो शायद वो ना मरता। जिस तरीके से मामला आ रहा है, केस एनआईए को हैंडओवर होना चाहिए।
आपको बता दें कि एनआईए भारत की एक राष्ट्रीय जांच एजेंसी है, जो आतंकवादी गतिविधियों को रोकने, भारत में आतंकवाद को समाप्त करने की दिशा पर कार्य करती है। भारत सरकार ने इसे विशेष अधिकार प्रदान किए हैं, जिससे आतंकवादी गतिविधियों में संलिप्त पाए जाने वाले लोगों पर ठोस कार्रवाई करके उनकी संपत्ति तक सीज करना और उस व्यक्ति या संगठन को आतंकवादी घोषित करना है। इसमें राज्य सरकार को हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं है। फडणवीस के आरोप पर महाराष्ट्र के गृहमंत्री अनिल देशमुख ने कहा कि मनसुख की बॉडी पर चोट के कोई निशान नहीं मिले हैं, इसलिए इस केस को एनआईए को नहीं सौंपा जाएगा। मुंबई पुलिस सक्षम है और हमें उसकी क्षमता पर विश्वास करना चाहिए। गृहमंत्री के जवाब को लीपापोती करार देते हुए फडणवीस ने कहा कि वे इस केस से जुड़े सारे सबूत केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह को सौंपेंगे। यहाँ ये जानना जरूरी है कि क्राइम ब्रांच के अफसर सचिन वझे पहले भी विवादों में रहे हैं। 2 दिसंबर 2002 को मुंबई के घाटकोपर में बम धमाके के एक आरोपी ख्वाजा यूनुस की पुलिस हिरासत में मौत हो गई। सचिन वझे पर उनकी मौत से जुड़े तथ्य छिपाने का आरोप था। इसी के चलते साल 2004 में उन्हें गिरफ्तार किया गया और बाद में सस्पेंड कर दिया गया था। फिर 2008 में वझे ने इस्तीफा दे दिया था। हालांकि उद्धव सरकार बनने के बाद वझे को करीब 12 साल बाद 7 जून 2020 को फिर बहाल कर दिया गया। उन्हें मुंबई पुलिस के क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट का हेड बनाया गया। साल 1990 बैच के पुलिस अधिकारी वझे अपने कार्यकाल के दौरान लगभग तिरसठ मुठभेड़ों का हिस्सा रहे। सचिन वझे वही शख्स हैं जिन्होंने अर्नब गोस्वामी को उनके घर से अरेस्ट किया था। Antiliacase की बात करें तो क्राइम ब्रांच के एक अधिकारी के मुताबिक मनसुख हिरेन ने बताया कि उनकी गाड़ी करीब एक साल से इस्तेमाल में ही नहीं थी। जिस दिन गाड़ी चोरी हुई उस दिन भी इसलिए निकाली थी क्योंकि वे इसे बेचना चाहते थे। रास्ते में गाड़ी बंद हो गई, उन्हें जल्दी थी, इसलिए गाड़ी एरोली ब्रिज के पास सड़क के किनारे खड़ी कर दी। अगले दिन वो कार लेने गए तो वो नहीं मिली। उन्होंने इसकी शिकायत पुलिस से भी की थी। अब सवाल यह है कि अगर मनसुख हिरेन नाम के इस शख्स की गाड़ी चोरी हुई थी और अंबानी से उसका कोई लेना देना नहीं है, तो अब उसका शव मिलना किस ओर इशारा करता है? क्या ये कोई गहरी साजिश है और अंबानी परिवार के तार इससे कैसे जुड़ते हैं? मनसुख हिरेन की मौत को पुलिस ने इतनी जल्दी आत्महत्या करार कैसे कर दिया, जबकि परिवार उनका कत्ल होने का दावा कर रहा है? ये कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी अगर आगे जाकर इस मामले में बड़े-बड़े और चर्चित लोगों के नाम सामने आए और चौंकाने वाले खुलासे हों। ये श्रोताओं, आपको लगता है कि ये कोई आतंकवादी साजिश हो सकती है या ये मामला इससे भी बड़ा है? क्या लगता है आपको? अपनी राय कमेंट कर साझा कर सकते हैं। इसी के साथ आज की इस खास रिपोर्ट में फिलहाल के लिए दीजिए यहीं पर इजाजत। प्रदेश और दुनिया की पल पल की अपडेट्स के लिए आप ऐसे ही जुड़े रहें मुख्य ख़बरें चैनल के साथ। नमस्कार।
दोस्तों, ऑडियो अगर पसंद आया है तो उसे पूरा सुनने के लिए गूगल प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड करें Khabri App.